हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि हमारा जो दूसरा कलेक्शन Data Type है टपल, उसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं, उसको कैसे क्रिएट किया जाता है और उस पे हमें कैसे वर्क करना है। तो हमने लास्ट वीडियो में लिस्ट कलेक्शन Data Type देखा था और अभी की हम इस वीडियो में देखने वाले हैं Tuple Data Type। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम सबसे पहले अपना आइडियली स्टार्ट कर लेते हैं। इससे पहले मैं आपको जब तक ये स्टार्ट होता है तब तक बता देता हूँ कि टपल का क्या यूज़ होता है और इसको हम क्यों यूज़ करेंगे और इसके फीचर क्या हैं। ठीक है, तो हमारा ये चैप्टर सिक्स है Tuple Data Type। ठीक है, तो Tuple Data Type का ये हमारा चैप्टर नंबर सिक्स। इसके बाद अब इसमें हमें जो है काम तो इसका भी सेम होता है, अगर हम इसको भी डिफाइन करना चाहें तो इसका भी जो है काम सेम होता है जो लिस्ट का था। मैंने आपको लिस्ट वाली वीडियो में ही बता दिया था कि ज़्यादातर चीज़ें लिस्ट के जैसी ही रहेंगी, बस थोड़ी बहुत चेंज आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो tuples are used to tuples are used to store multiple values in a single variable. Okay, तो ये तो डेफिनेशन तो सेम ही हो गई, जैसे लिस्ट में थी वैसे ही सेम इसमें डेफिनेशन है। अब इसके जो टपल को हम क्रिएट करते हैं वो हमें बनाना होता है। चलो हम इसको पहले देख लेते हैं कैसे हम बनाएँगे। तो जैसे अगर हमने यहाँ पे एक टपल बनाया सब्जेक्ट के नाम से, तो इसमें हमने अब देखो सबसे पहले चेंज है तो ये होगा कि इसका ब्रैकेट बदलेगा। लिस्ट में हम ये ब्रैकेट यूज़ करते थे, स्क्वायर ब्रैकेट, पर अब इसमें जो हम यूज़ करेंगे पैरेंथेसिस का यूज़ करेंगे। एक तो ये चेंज हो जाएगा। और इसके अंदर अब जैसे अगर मैं यहाँ पे मार्क्स ऐड कर दूं जैसे मैंने पहले भी ऐड किए थे, तो उसी तरीके से जो है यहाँ पे ये काम होगा। और अगर हम इसको प्रिंट करते हैं तो यहाँ पर ये भी जो है हमारा सेम इसी तरीके से प्रिंट होगा। तो अब हम पहले इसे फेल सेव कर देते हैं आज के नाम से फाइल को डेस्कटॉप पर, और ये हमारा डे सिक्स है, तो डे सिक्स नाम से हमने यहाँ पे ये सेव कर दिया। ठीक है, तो अब इसे जब हम रन करेंगे तो यहाँ पे देख पा रहे हो, तो ये वाला जो ब्रैकेट है ये पहचान है कि कोई भी वैल्यू एक टपल है। ठीक है, तो ये वाली जो है इसके टपल है। अगर हमें इसका Data Type पता करना हो तो हम क्या कर सकते हैं, टाइप फ़ंक्शन का यूज़ करेंगे और सब वेरिएबल को उसके अंदर लिखेंगे और फिर ये पूरा जो कंटेंट हमने लिखा है इसको हम कहाँ पे ऐड कर देंगे, प्रिंट स्टेटमेंट में ऐड कर देंगे। ठीक है, इतना करने के बाद अब हम इसे देखें तो यहाँ पे आपको Tuple Data Type यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो ये तो हो गया कि टपल में बनाने के टाइम पे क्या डिफरेंट आ रहा है। सिंपल बस एक डिफरेंट आ रहा है कि आप जो है स्क्वायर ब्रैकेट की जगह पे पैरेंथेसिस का यूज़ करेंगे, बाकी चीज़ें सेम हैं। ये भी एक कलेक्शन डेटा टाइप है। ठीक, तो अब अब यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं, इसके जो आइटम्स हैं इनके कैरेक्टरिस्टिक्स में क्या चीज़ें सेम हैं और क्या चेंज हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे जो है जो हमारा टपल का आइटम होता है वो ऑर्डर्ड होता है और अनचेंजेबल होता है। ठीक है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे tuples items are ordered and unchangeable. ठीक है, तो ये चीज़ तो सेम है, लिस्ट आइटम्स भी ऑर्डर्ड थे और टपल्स आइटम भी हमारे ऑर्डर्ड हैं, तो ये तो सेम है। और ऑर्डर्ड का मतलब ये होता है कि आपने जिस ऑर्डर में यहाँ पे लिखा है उसी ऑर्डर में आपको आउटपुट में भी दिखे, तो ये चीज़ होती है ऑर्डर्ड। अगर ये अनचेंजेबल का मतलब अब इसमें चेंज हो गया, देखो लिस्ट आइटम्स थे चेंजेबल और टपल आइटम क्या है, अनचेंजेबल है, यानी कि हम जो उसमें अपडेट करके देख रहे थे लिस्ट के अंदर, हम बीच में अपने प्रोग्राम में वैल्यूज़ को अपडेट कर दे रहे थे। ठीक है, तो वो काम अब हम इसमें नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो परमिशन हमें यहाँ पे नहीं है टपल्स के अंदर। ठीक है, तो ये वाली चीज़ हमें ध्यान में रखनी होगी कि टपल्स के आइटम अनचेंजेबल होते हैं और जो हमारे लिस्ट के आइटम्स होते हैं वो चेंजेबल होते हैं। ये भी एक डिफरेंस है लिस्ट और टपल के बीच में। ठीक, तो अब इसके बाद हम देखेंगे आगे कि टपल्स आइटम्स हमारे जो हैं, एक और कैरेक्टरिस्टिक्स होता है कि टपल्स के जो आइटम होते हैं वो इंडेक्स्ड भी होते हैं। ठीक है, तो tuples items are indexed. Indexed का मतलब यानी इनकी भी प्रॉपर इंडेक्सिंग होती है, जैसे लिस्ट आइटम्स की हम कर रहे थे जीरो वन टू, तो सेम इसी तरीके से इनको एक्सेस किया जाएगा, यानी इनकी भी इंडेक्सिंग होती है। तो अब अगर हम इनकी लेंथ निकालना चाहें तो कैसे निकालेंगे, तो वही सेम मेथड जैसे लिस्ट में कर रहे थे, लेन फंक्शन का यूज़ करना है, वेरिएबल का नाम ऐड करना है और ब्रैकेट बंद, तो आपको लेंथ पता चल जाएगी। लेंथ में ये काउंट करके बताएगा कि कितनी वैल्यू है, तो तीन वैल्यू है इसके अंदर, तो इसकी जो लेंथ आएगी वो तीन आ जाएगी। ठीक, तो ये चीज़ सेम है। इसके बाद अब अगर हम इसके किसी भी एलिमेंट को क्या करना चाहें, दूसरे मेथड से बनाना चाहें, जैसे लिस्ट में भी दो मेथड थे क्रिएट करने के, एक तो सिंपल ब्रैकेट लगा के, जैसे इसमें भी हमने ब्रैकेट लगा के देख लिया है, तो इसमें भी एक मेथड होता है जिससे हम दूसरे तरीके से भी एक टपल क्रिएट कर सकते हैं, और वो मेथड है टपल कंस्ट्रक्टर। ठीक है, तो टपल कंस्ट्रक्टर से हम कैसे बनाएंगे, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिख दिया नेम, और यहाँ पे बस आपको ब्रैकेट की जगह पे टपल लिखना पड़ेगा पूरा, और इसको ही ब्रैकेट लगाने पड़ेंगे, और इसके अंदर आपको ब्रैकेट में ही वैल्यू पास करनी है। जैसे अब नेम तो स्ट्रिंग होंगे तो मैं इन्वर्टेड कॉमा के साथ वैल्यू पास करूँगा। जैसे हमने यहाँ पे लिख दिया विशाल, फिर यहाँ पे लिख दिया विजय। इस तरीके से जो है यहाँ पे हम वैल्यू पास करेंगे। और अगर हम इसको प्रिंट करा के देखें तो ये हमारा जो प्रिंट भी होगा। ठीक है, तो ये हमारा जो है प्रिंट भी हो जाएगा। तो इस तरीके से अब हम अगर इसको प्रिंट करके देखें एफ फाइव प्रेस करके, तो यहाँ पे हमें आउटपुट देखने को मिलेगा विशाल और विजय। ठीक है, तो यहाँ पे ये सेम है, बस हमने क्रिएट दूसरे तरीके से यहाँ पे किया है। अब हम यहाँ पे देखेंगे कि अगर हमें एक टपल के आइटम्स को एक्सेस करना होगा तो वो कैसे हम एक्सेस करेंगे। तो अब हमारा जो दूसरा टॉपिक इसके अंदर स्टार्ट हो रहा है वो है कि एक्सेस आइटम्स। ठीक है, तो अब हम इनको एक्सेस कैसे करेंगे। तो अब हमें एक्सेस करना है, तो मैंने बताया था कि ये भी इंडेक्स्ड है, तो जाहिर सी बात है कि जैसे लिस्ट में हम इंडेक्स का यूज़ करके एक्सेस कर रहे थे लिस्ट आइटम्स को, वैसे ही हम टपल में भी इंडेक्स का यूज़ करके एक्सेस करेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्रिंट स्टेटमेंट में क्या करेंगे, सब्जेक्ट वेरिएबल और इंडेक्स एक्सेस करने के लिए स्क्वायर ब्रैकेट का यूज़ होता है। और यहाँ पे हम जीरो वन टू जो भी इंडेक्स में वैल्यू देखना चाहते हैं, जैसे मुझे टू वाली वैल्यू देखनी है तो मैंने यहाँ पे टू लिख दिया, और इस तरीके से हम यहाँ पे देख लेंगे। तो ये भी हमारा यहाँ पे काम करेगा। तो ये चीज़ भी हमारी सेम है, कई सारी चीज़ें लिस्ट के जैसी ही हैं, बस थोड़ा सा डिफरेंट है। तो इसीलिए मैंने बोला था कि लिस्ट वाला अगर आपको अच्छे से समझ में आ गया तो टपल में कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके बाद नेगेटिव इंडेक्सिंग भी होती है यहाँ पे। तो अगर हम नेगेटिव इंडेक्सिंग करते हैं तो माइनस वन से स्टार्ट होता है, तो यानी कि ये माइनस वन पर है और ये माइनस टू पर है और ये माइनस थ्री पर है। तो अगर मैं माइनस थ्री वाला देखना चाहूँ तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा और इस तरीके से ये मुझे नाइन्टी वन को शो कर देगा। ठीक है, तो नाइन्टी वन यहाँ पर आपको दिख चुका है। इसके बाद नेक्स्ट अगर हमें रेंज देखनी है तो जैसे अगर हमें अब दो वैल्यू देखनी है तो उसके लिए रेंज का यूज़ करेंगे। तो प्रिंट सब्जेक्ट रेंज में स्टार्ट वैल्यू बताते हैं, जैसे मुझे 91 और 92 को ही देखना है बस ओनली। तो स्टार्ट वैल्यू क्या है, जीरो है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे जीरो, स्टार्ट वैल्यू जीरो। इसके बाद एंड कहाँ पे हो रहा है, वन पे, तो हमें एक एक्स्ट्रा डालना पड़ेगा क्योंकि वो एक पहले ही आइट्रेशन स्टॉप हो जाता है। तो हम यहाँ पे कर देंगे ज़ीरो से टू तक। तो जैसे ही हमने ज़ीरो से टू तक किया तो यहाँ पे नाइन्टी वन और नाइन्टी टू यहाँ पे शो हो चुका है। तो इस तरीके से हम एक रेंज की वैल्यू को भी एक्सेस कर सकते हैं। अब अगर हमें ये देखना है कि कोई वैल्यू इसके अंदर है या नहीं, इस बात का हमें पता करना है, तो उसके लिए हम मेंबरशिप ऑपरेटर का यूज़ करते हैं। जैसे हमने मेंबरशिप ऑपरेटर स्ट्रिंग में देखा था, सेम ऐसे ही मेंबरशिप ऑपरेटर हम यहाँ पे भी देखते हैं। तो अगर हमें चेक करना है कि कोई भी एलिमेंट इसके अंदर है या नहीं है, तो ट्रू फॉल्स से हम चेक कर लेंगे। तो हमने लिखा प्रिंट, जो भी एलिमेंट देखना है वो 91 इन और सब्जेक्ट, ठीक है। तो हमने ये लिख दिया। तो अगर यहाँ पे ट्रू आंसर आता है तो यानी कि ये है, यानी कि है। अगर नहीं आता है तो ये फॉल्स है। अगर मैं यहाँ पे ऐसी कोई वैल्यू डाल दूँ जो है ही नहीं इसके अंदर, 90 डाल दिया, तो मुझे क्या दिखाई देगा, यहाँ पे फॉल्स दिखाई देगा, ठीक। तो ये इस तरीके से हम एक्सेस कर सकते हैं कि हमें पता चल जाए कि आइटम एग्जिस्ट करता है या नहीं। अब ये बात हो गई कि पाइथन के जो एलिमेंट्स होते हैं वो अनचेंजेबल होते हैं। तो अब ये अनचेंजेबल हैं तो इन्हें अब हम चेंज कैसे करेंगे, तो ये अब हमारे लिए मेन टास्क होगा और ये आपका डिफरेंट होगा लिस्ट से, ठीक है। तो आपको पर लिस्ट वाली चीज़ इसमें यूज होगी, लिस्ट का कॉन्सेप्ट इसमें लगेगा। अब वो कैसे लगेगा उसको हमें कनेक्ट करना पड़ेगा। अब उस चीज़ को हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं अपडेट टपल्स। तो अब ये टपल्स तो अपडेट होंगे नहीं, ठीक है, ये बात क्योंकि हमने देख ली, तो टपल्स डायरेक्टली अपडेट नहीं होंगे। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो टपल के एलिमेंट्स हैं इनसे क्या करते हैं, एक लिस्ट क्रिएट कर लेते हैं। तो ऐसा करने के लिए मैंने आपको बताया था लिस्ट में लिस्ट कंस्ट्रक्टर। तो लिस्ट कंस्ट्रक्टर जब मैंने पढ़ाया था तो मैंने आपको बताया था कि अगर हमें टपल से लिस्ट में चेंज करना हो तो हम लिस्ट कंस्ट्रक्टर का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो लिस्ट कंस्ट्रक्टर मैंने आपको इसीलिए बताया था और वहाँ पे मैंने उसका यूज़ करने के फ़ायदे भी बताए थे। तो उसमें मैंने यही एक फ़ायदा बताया था कि टपल से अगर लिस्ट बनानी हो तो हम उसके लिए इस चीज़ को सीख रहे हैं, जो कि आगे हम फ्यूचर में देखेंगे। तो वो टाइम अब आ गया है। तो हम अगर इस टपल को लिस्ट में कन्वर्ट करना चाहें तो कैसे करेंगे यहाँ पे, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक लिस्ट का नाम दे देंगे। जैसे मैंने लिख दिया सब लिस्ट, ठीक है। चलो हम यहाँ पे सब लिस्ट ही लिख देते हैं। तो उसके लिए बस आपको सिंपल लिस्ट कंस्ट्रक्टर लगाना है और उसके अंदर आपको ये टपल वाला वेरिएबल पास कर देना है, बस।
तो इतना काम करने से हमारा क्या हुआ, ये सब लिस्ट नाम से एक नई लिस्ट बन गई। अगर हम इसको चेक करें कि ये लिस्ट ही बनी है तो हम क्या करेंगे, इसका Data Type चेक कर लेंगे, क्या ये सच में लिस्ट बन चुकी है। तो टाइप सब लिस्ट करके हम यहाँ पे चेक करेंगे, तो अगर लिस्ट आया तो यानी कि ये लिस्ट बन चुकी है, और जो कि हमें दिख रहा है लिस्ट आ चुका है। तो ये इस तरीके से जो है हमने इसको लिस्ट में कन्वर्ट कर लिया। ये लाइन मैंने चेकिंग के लिए दिखाई थी बस, ठीक है। तो अब हमने यहाँ पे लिस्ट बना ली, तो लिस्ट तो अब अपडेट हो जाएगी ना, यानी कि अब हम इसको तो अपडेट नहीं कर सकते, पर इसे तो अपडेट कर सकते हैं ना, क्योंकि ये तो लिस्ट है और लिस्ट के आइटम्स जो हैं चेंजेबल होते हैं। तो अब हमें जैसे कि ये 92 की जगह पे क्या करना है, 80 करना है। तो 92 किस इंडेक्स पे है, 1 इंडेक्स पे है। तो यानी कि मैं सब लिस्ट के फर्स्ट एलिमेंट को, यानी कि जिसकी इंडेक्स फर्स्ट है, उसको मैं 80 करना चाहता हूँ, ठीक है। तो जैसे ही मैंने 80 कर दिया, तो अब जो हमारी सब लिस्ट है वो कैसे प्रिंट होगी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो हमारी सब लिस्ट है वो प्रिंट होगी 80 के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे 80 आ जाएगा। तो अब हम यहाँ पे देख रहे हैं कि ये हमने चेंज कर ली, तो अभी तो ये लिस्ट चेंज हुई है ना, अभी तो ये लिस्ट चेंज हुई है। अगर मैं यहाँ पे देखूँ कि मेरे जो टपल का नाम है सब, अगर वो चेंज हुआ है कि नहीं, तो वो अभी चेंज नहीं हुआ है, वो अभी देखो सेम आ रहा है, ठीक है। तो अब उसे कैसे चेंज करेंगे, हमने दो काम कर लिए, तीन स्टेप में ये काम होता है, दो काम जिसमें से हो चुके हैं। पहला स्टेप कि जो भी आपके पास टपल है उसको एक लिस्ट में कन्वर्ट कीजिए, फिर लिस्ट में कन्वर्ट करके उस लिस्ट में अपडेट कर दीजिए जो भी आपको अपडेट करना है। दो काम हमने कर दिए। अब इस लिस्ट को वापस टपल बनाना है, ठीक है। तो इस लिस्ट को अब हम वापस टपल कैसे बनाएंगे, तो यहाँ पे मैं स्टेप लिख देता हूँ सबसे पहले, ताकि आपको पता रहे कि क्या क्या स्टेप हमें फॉलो करने होते हैं। तो स्टेप वन क्या है कि कन्वर्ट टपल टू लिस्ट, ठीक है। तो हम लिस्ट को लिस्ट में कन्वर्ट कर देंगे टपल को। फिर सेकंड स्टेप हमारा क्या होगा, सेकंड स्टेप होगा हमारा अपडेट लिस्ट, तो लिस्ट में अपडेट कर लेंगे, ठीक है। अब थर्ड स्टेप क्या होने वाला है, थर्ड स्टेप है कि अब हम फिर से क्या करेंगे, लिस्ट को वापस से टपल में कन्वर्ट कर देंगे। तो यानी कि कन्वर्ट न्यू लिस्ट या convert updated list, updated list बोलेंगे, convert updated list to tuple with same name. ये बात भी आपको ध्यान रखनी है, विद सेम नेम, यानी कि इसी नाम से आपको चेंज करना है, ये नहीं कि आप नया नाम दे देंगे। तो अब हम क्या करेंगे, फिर से सेम नाम लिखेंगे और यहाँ पे टपल कंस्ट्रक्टर का यूज़ करेंगे। कंस्ट्रक्टर वाला कॉन्सेप्ट मैं आपको इसीलिए बता रहा हूँ एक डेटा टाइप से दूसरे डेटा टाइप में चेंज करना। तो अगर टपल से लिस्ट में चेंज करना हुआ तो हमने लिस्ट कंस्ट्रक्टर यूज़ कर लिया। अब लिस्ट से टपल में चेंज करना है तो हमें टपल कंस्ट्रक्टर यूज़ करना है और इसके अंदर हम वो वाली लिस्ट पास कर देंगे। तो अब हमारा काम हो गया। अब मैं अगर सबको प्रिंट करके दिखाऊं तो इस वाली वैल्यू की जगह पे 80 देखने को मिलेगा आपको। अब हम यहाँ पे देखते हैं, तो यहाँ पे हमने देखा तो ये आपको 80 देखने को मिल गया। तो इतना आपको काम करना पड़ेगा, इतना लेंदी प्रोसेस होगा अगर हम एक टपल को अपडेट करना चाहें तो, ठीक है। तो ये क्योंकि इस वजह से हमें करना पड़ रहा है क्योंकि टपल के जो फीचर हैं उसमें टपल के आइटम्स क्या हैं, अनचेंजेबल हैं, तो डायरेक्ट वो चेंज नहीं हो रहे हैं, पर हम एक टपल को लिस्ट में अपडेट कर सकते हैं। तो हमने लिस्ट में चेंज किया उसे और उस लिस्ट को अपडेट कर लिया, वापस उस लिस्ट से हमने टपल बना दिया उसी नाम से, तो हमारा जो टपल था वो अपडेट हो चुका है, ठीक है। तो ये तीन स्टेप आपको यूज़ करने होंगे अगर आप किसी भी टपल को अपडेट करना चाहते हैं, ठीक है। तो ये हो गया इसका प्रोसेस। इसके बाद ऐड एनी आइटम, तो ऐड एनी आइटम में भी अब हमें देखना होगा। तो यानी कि जब हमारे जो टपल हैं वो अपडेट ही नहीं होंगे तो हम उसमें ऐड कैसे कर लेंगे, ठीक है ना। तो अपडेट ही नहीं होंगे तो हम उसमें ऐड कैसे कर लेंगे, तो ऐड ऐसे नहीं कर सकते, तो हम उसके लिए भी सेम यही प्रोसेस अपनाएंगे। यानी कि एक टपल को लिस्ट में कन्वर्ट कर लो, फिर उस लिस्ट में ऐड कर दो, यानी अपेंड कर दो, अपेंड फंक्शन हमने पढ़ा था लिस्ट में, अपेंड कर दो, फिर वापस उस लिस्ट को टपल बना दो। तो ये तीन स्टेप फॉलो करके भी हम क्या कर सकते हैं, टपल के में कोई भी वैल्यू ऐड कर सकते हैं। और एक डायरेक्ट फंक्शन भी हमने यहाँ पे देखा हुआ है टपल पे कि अगर हम अब टपल तो ऐसा क्या होता है, टपल के ऊपर कोई ऐसा फंक्शन हमने देखा ही नहीं है कि वो क्या करे, अपडेट कर दे वैल्यू को। तो अब हमने एक और चीज़ पढ़ी थी ऑपरेटर में, आपको अगर ध्यान हो तो ऑपरेटर में हमने पढ़ा था कि plus assignment operator, plus assignment operator जो कि कुछ इस तरीके से था, तो उसका भी यूज़ करके हम एक और तरीका से इसको अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। तो दो मेथड है, बट डायरेक्ट कोई मेथड नहीं है कि आप डायरेक्ट टपल को अपडेट करने के लिए या ऐड करने के लिए कोई भी वैल्यू, कोई फंक्शन आप यूज कर लें, ठीक है। तो डायरेक्ट कोई मेथड नहीं है क्योंकि टपल्स आइटम्स are unchangeable, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। तो ऐड करने के दो मेथड हैं, अपडेट करने का एक ही मेथड था, ऐड करने के हमारे पास दो मेथड हैं, दोनों देखेंगे। तो मेथड नंबर वन में तो पिछले ही मेथड को हम यूज करेंगे जो हमने पिछला प्रोसेस किया था।
स्टेप वन क्या होगा कि हम उसकी लिस्ट बनाएँगे सबसे पहले, तो लिस्ट में हम यहाँ पे सबको पास कर देंगे। फिर स्टेप टू क्या होगा कि इस लिस्ट को हम ऐड कर लेंगे, इस लिस्ट में जो भी हमें वैल्यू ऐड करनी है लास्ट में तो हम अपेंड करेंगे। तो अपेंड में हम क्या बताएँगे, वैल्यू बता देंगे जो भी हमें ऐड करनी है। जैसे कि मुझे 97 ऐड करना है तो मैंने ऐड कर दिया। अब इस लिस्ट को वापस से टपल बना देंगे विद सेम नेम। तो हमने सब इक्वल्स टू किया और टपल नेम यहाँ पे लिखा और इसमें लिस्ट को पास कर दिया। तो इतना काम जब हमने किया तो यहाँ पे अब अगर हम प्रिंट करके देखें सब लिस्ट को तो उसमें आपको चार आइटम देखने को मिलेंगे। आ गया 97। तो सेम प्रोसेस, यानी कि फर्स्ट लाइन में हमने टपल से लिस्ट बना दी, उस लिस्ट में अपेंड कर लिया और वापस उस लिस्ट को हमने टपल बना दिया विद the same name. तो अब जब हमने यहाँ पे प्रिंट करके देखा तो अब हम यहाँ पे अगर सबको प्रिंट करके देखते हैं तो हमारा क्या आएगा, इसमें सबको अपडेट करके यहाँ पे दिखाया जाएगा। ओके, तो ये चीज़ हमारी रहेगी कि टपल में कोई भी आइटम ऐड कैसे किया जाए। तो ये दोनों प्रोसेस में सेम थे, बस लास्ट वाली लाइन में जाके यहाँ पे बीच में जो चेंज है वहाँ पे हुआ है। वहाँ पे हमने अपडेट वाला प्रोसेस लगाया था, यहाँ पे अपेंड वाला प्रोसेस लगाया। बाकी दो प्रोसेस सेम है, यानी स्टेप वन सेम है, स्टेप थर्ड सेम है, बस आपका स्टेप सेकंड जो है वो उसमें चेंज देखने को मिला है पिछले वाले एग्जाम्पल से। तो एक तो ये मेथड हो गया, यहाँ पे हम लिख देते हैं मेथड वन, ठीक है। तो आप इसको ऐसे ही ऐड कर लेंगे अपने नोट्स में कि ऐड एनी आइटम्स का मेथड वन हमारा ये है, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे आपको मेथड टू दिखाने वाला हूँ और इसको मैं दोबारा से इरेज करके स्टार्ट करूँगा, ठीक है। तो ये अब हमारा फिर से यही एग्जाम्पल हो गया। अब हमें इसे दोबारा से चेंज करना है, तो दोबारा से मैंने दूसरे मेथड के लिए क्या बताया था, प्लस असाइनमेंट ऑपरेटर का हम यूज करेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, हमें जो भी वैल्यू ऐड करनी है इसके अंदर उसका हम एक और टपल बना लेंगे, ठीक है। तो हमने क्या किया, एक वाई नाम से टपल बना लिया, तो हमने इसमें ऐड कर दिया 84, ठीक है। तो 84 ऐड किया, तो क्या ये टपल बन चुका है? एक नया कॉन्सेप्ट और निकलेगा यहाँ से। हमने ये 84 को इस ब्रैकेट में लिख दिया, तो क्या ये टपल बन चुका है? तो अभी मैं अगर आपको चेक कराऊं कि इसका Data Type क्या है, तो टाइप हम अगर इसको देखें तो यहाँ पे हम देखेंगे कि ये टपल नहीं बना है, ये इंटीजर है, ठीक है। तो अब हमने तो इसमें सारे रूल फॉलो किए, हमने ब्रैकेट भी लगाया है और हमने यहाँ पे वैल्यू भी पास की है, सही तरीके से पास की है, फिर भी ये टपल नहीं बना। तो ये टपल इसलिए नहीं बना है कि अगर हमें कोई भी टपल, इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे, अगर हमें कोई भी टपल सिंगल वैल्यू के साथ क्रिएट करना है, यानी कि उसमें हम एक ही वैल्यू पास कर रहे हैं, तो हम कॉमा ज़रूर लगाएँगे लास्ट में, ठीक है। इससे अब हमारा क्या हो जाएगा, ये टपल में कन्वर्ट हो जाएगा। आ गया टपल।
तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। अगर हम सिंगल वैल्यू के साथ कोई भी टपल बना रहे हैं तो आपको एक कॉमा ज़रूर लगाना है। बस सिंगल वैल्यू के लिए बात हो रही है, बाकी आप ज़्यादा वैल्यू लेते हैं तो आप ऐसे ही छोड़ देंगे तो भी वो टपल माना जाएगा। अगर सिंगल वैल्यू है तो आपको कॉमा लगाना ज़रूरी है, तभी वो टपल बनेगा। तो इस चीज़ को भी यहाँ पे आप ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पे हमने सिंगल वैल्यू के साथ एक टपल बना दिया। अब हम क्या करेंगे, सब्जेक्ट वाले वेरिएबल में वाई वाले वेरिएबल को ऐड कर देंगे, बस हमारा अपेंड हो जाएगा। तो इसी चीज़ को हमने यूज किया है ऑपरेटर की मदद से। तो हम क्या करेंगे, sub plus equals to Y. तो अब अगर हम प्रिंट सब करें तो हमें क्या देखने को मिलेगा, यहाँ पे लास्ट में 84 भी देखने को मिल जाएगा। ओके, तो इस तरीके से भी हम क्या कर सकते हैं, प्लस असाइनमेंट ऑपरेटर का यूज करके हम किसी भी टपल में कोई भी आइटम अपेंड कर सकते हैं। और यहाँ पे हमें एक और चीज़ देखने को मिल गई कि अगर हमें सिंगल वैल्यू के साथ टपल बनाना है तो ये हमें कॉमा ज़रूर लगाना है। और ये बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है एमसीक्यू के अकॉर्डिंग। अगर आपको नहीं पता होगा तो आप बिना कॉमा वाले को भी आप टपल बता दोगे तो जो कि गलत होगा, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। इसके बाद अगर हमें कोई भी आइटम रिमूव करना है किसी भी टपल से तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सेम वही मेथड, क्योंकि टपल में तो कुछ भी नहीं किया जा सकता ना, टपल अपडेटेबल नहीं है, टपल अनचेंजेबल है। तो अनचेंजेबल है तो ना तो हम उसमें अपडेट कर सकते, ना उसमें ऐड कर सकते, ना उससे रिमूव कर सकते हैं। तो ऐड करने के लिए तो हमने दो मेथड देख लिए कि हमें एक तो लिस्ट में कन्वर्ट करके ऐड कर लेना है या प्लस असाइनमेंट ऑपरेटर का यूज़ करके अपडेट कर लेना। इसके बाद अपडेट करने का जो मेथड है वो हमने एक ही मेथड देखा है। तो अपडेट करने का जो मेथड है उसमें हमने देखा कि लिस्ट में कन्वर्ट करके लिस्ट को अपडेट कर दो और उसके बाद कर दिया। तो इसी तरीके से हम रिमूव भी करेंगे, ठीक है ना। तो यही सेम प्रोसेस चल रहा है तीनों में, तीनों में हम सेम ही प्रोसेस कर रहे हैं कि अगर हमें रिमूव भी करना है तो उसके लिए पहले उसे लिस्ट में ही कन्वर्ट करना है और लिस्ट पे हमारा रिमूव फंक्शन काम करता है तो रिमूव फंक्शन की मदद से हम रिमूव कर लेंगे, उसके बाद वापस से टपल यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे। तो यहाँ पे फिर से हम लिस्ट बनाएंगे, sub list equals to list constructor और सब्जेक्ट को यहाँ पे पास कर दिया। अब सब लिस्ट पे हम रिमूव करेंगे, सब लिस्ट डॉट रिमूव, और यहाँ पे हमें क्या रिमूव करना है, जो भी वैल्यू रिमूव करनी है वो डाल देंगे। जैसे मैंने 92 को रिमूव कर दिया तो 92 को रिमूव कर दिया। अब वापस से हम क्या कर देंगे, टपल बना देंगे उसी नाम का, तो sub equals to tuple constructor और यहाँ पे हमने क्या कर दिया, सब लिस्ट को पास कर दिया। तो इसके बाद जब हमने अब टपल को प्रिंट करके देखा जो कि सब नाम से है, तो उसमें अब हमें क्या देखने को मिलेगा, एक वैल्यू कम हो जाएगी, ठीक है। तो 92 बीच में से डिलीट हो गया। तो इस तरीके से जो है हमें इसमें भी तीन प्रोसेस यूज़ करने हैं, जिसमें से स्टेप वन सेम है, स्टेप थ्री सेम है, सबका step one step three same है, बस स्टेप टू ही काम के अकॉर्डिंग चेंज हो रहा है। अगर हमें अपडेट करना है तो अपडेट वाला फंक्शन लग रहा है, और अगर हमें ऐड करना है तो अपेंड वाला फंक्शन लग रहा है, और अगर हमें रिमूव करना है तो रिमूव वाला फंक्शन काम कर रहा है, यानी इसी लाइन में चेंज करने को हमें मिल रहा है। ठीक है, तो ये तो हो गए कि अब अगर हमारे पास जो टपल होता है उसको हम चेंज कैसे करेंगे, क्योंकि वो अनचेंजेबल होता है। तो ये सारी चीज़ हमने यहाँ पे देख ली। अब इसके बाद अब हम देखेंगे कि हमें अगर कोई भी टपल पे लूप चलाना हो, ठीक है, तो लूप कैसे हम चलाएंगे। जैसे हमने लिस्ट में भी देखा था, तो लूप को हम क्यों यूज़ करते हैं, रिपीटेड वर्क के लिए। तो रिपीटेड वर्क इसमें क्या हो सकता है, अगर हमसे एक एक एलिमेंट को प्रिंट करने के लिए बोला जाए तो जितने एलिमेंट होंगे हम उतनी बार प्रिंट स्टेटमेंट लिखेंगे। तो हम उतनी बार प्रिंट स्टेटमेंट यहाँ पे नहीं लिखना चाहते हैं, तो हम कैसे करेंगे, लूप की मदद से यहाँ पे करेंगे। तो यहाँ पे हमने लिख दिया लूप, तो यहाँ पे हमने लूप कर दिया स्टार्ट। और लूप हम लास्ट वीडियो में समझ चुके हैं, तो वही कॉन्सेप्ट रहेगा। बस आपको यहाँ पे लिखना फॉर एक्स इन सब, इसके बाद प्रिंट एक्स। तो इतना आपने जैसे ही किया तो आपकी जो तीनों आइटम हैं वो अलग-अलग प्रिंट हो जाएंगे। ठीक है, तो इतना सा आपको दो लाइन का कोड लिखना होता है। आप चाहे आपके आइटम तीन हो चाहे तीन सौ हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपको यहाँ पे यही दो लाइन लिखनी है। ठीक है, इसी चीज़ को हम थोड़ा डिफरेंट तरीके से भी कर रहे थे रेंज का यूज़ करके, तो वो भी देख लेते हैं कैसे कर रहे थे हम। तो यहाँ पे हमने किया for x in range length of tuple, और यहाँ पे हमने लिख दिया प्रिंट एक्स। प्रिंट एक्स नहीं होगा क्योंकि एक्स अब इंडेक्स है, तो सब ऑफ एक्स। ठीक है, तो सब ऑफ एक्स यहाँ पे हम करेंगे। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे देखा कि सेम मेथड हमारा ये प्रिंट हो चुका है। तो ये दो मेथड हैं अगर हमें लूप यहाँ पे यूज करना है टपल के साथ। अब अगर हमें पाइथन के जो टपल हैं उनको ऐड करना है, जैसे हमने लास्ट में लिस्ट में भी देखा था कि दो लिस्ट को अगर ऐड करना हो, तो मैंने अब यहाँ पे लिख दिया सब टू नाम से एक और लिस्ट बना दी, और बाकी के तीन सब्जेक्ट के नंबर मैंने यहाँ पे रखे हुए हैं। ठीक है, तो अब मुझे दोनों को ऐड कर लेना है। तो दोनों को ऐड करने के लिए कॉन्कैटिनेशन ऑपरेटर यूज़ करेंगे विद न्यू वेरिएबल। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे कि एक नया वेरिएबल बना देंगे सब्जेक्ट के नाम से, और यहाँ पे हमने क्या किया उसमें sub plus sub two add कर दिया। अब अगर हम यहाँ पे प्रिंट करें न्यू वेरिएबल जो हमने बनाया है, तो वो हमारा क्या होगा, इन दोनों का एडिशन होगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो इतना बड़ा ये टपल यहाँ पे क्रिएट हो चुका है।
ठीक है, टपल के साथ अब देखो यहाँ पे हमसे ये पूछा जा सकता है कि लिस्ट के साथ हम कौन-कौन से ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं, टपल के साथ हम कौन-कौन से ऑपरेटर का यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, यानी कि मैं इनकी बात कर रहा हूँ जो ये हम ऑपरेटर यूज़ कर रहे हैं, ये टपल के साथ कौन-कौन से यूज होते हैं, लिस्ट के साथ कौन-कौन से यूज होते हैं। तो टपल के साथ प्लस भी यूज हो जाता है और मल्टीप्लाई भी यूज हो जाता है, और लिस्ट के साथ केवल प्लस का यूज होता है। तो अब हम टपल में मल्टीप्लाई ऑपरेटर देखते हैं कैसे हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये तो हमारा हो गया ज्वाइन कैसे करेंगे, तो ये आप ज्वाइन हेडिंग में डाल के आप यहाँ पे ये एग्जांपल नोट कर लेंगे। तो ज्वाइन हम कैसे करेंगे ये हो गया। इसके बाद अब अगर हम यहाँ पे मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, क्योंकि मल्टीप्लाई अलाउड है टपल के साथ, ठीक है, तो इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। ये भी पूछा जाता है कि कौन-कौन से ऑपरेटर किस Data Type पे अलाउड रहते हैं, किस पे नहीं रहते हैं। तो अगर हमें इसमें मल्टीप्लाई करके चेक करना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक टपल बनाएंगे और हमने उसमें क्या कर दिया, पिछले वाले टपल की टू से मल्टीप्लाई कर दी, यानी कि यही वैल्यू दो बार आएंगी। तो अब अगर हम यहाँ पे प्रिंट करके देखें सब्जेक्ट को, तो यहाँ पे हमें क्या देखने को मिलेगा, ये 91, 92, 93 एक बार आ गया और फिर ये 91, 92, 93 ये दोबारा आ गया। तो इस तरीके से ये हमें दो दो बार यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो ये हम काम कर सकते हैं अगर हमें रिपीट कराना है कभी टपल को। तो ये आपका कंटेंट था टपल वाले चैप्टर के अंदर। तो टपल वाले चैप्टर में आपको सारी चीज़ें मैंने बता दी हैं, टपल कैसे क्रिएट करना है, टपल कंस्ट्रक्टर का यूज़ बता दिया, एक्सेस टपल आइटम मैंने बता दिया इसके अंदर, और अपडेट, ऐड और रिमूव कैसे करेंगे अगर हमें करना पड़ता है तो। वैसे तो टपल के आइटम्स अनचेंजेबल होते हैं, पर फिर भी अगर हमें करना पड़ता है तो हम लिस्ट की मदद से इसको अपडेट करेंगे, चेंज करेंगे और इसमें से रिमूव करेंगे। ठीक है, इसके बाद अगर हम यहाँ पे ज्वाइन करना चाहते हैं, ज्वाइन करना हमने देख लिया, मल्टीप्लाई हमने देख लिया, तो ये सारी चीज़ें टपल के अंदर हमने यहाँ पे कवर कर ली हैं। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, जो कि होगा आपका सेट नाम से, तो उसको हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thanks for watching this video.